नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। तो किसान साथियों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पिपलिया मंडी के बारे में। जैसे कि किसान साथियों, आज पिपलिया मंडी में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली है। आज अच्छी खासी तेज़ी पिपलिया मंडी में देखने को मिली है। तो पिपलिया मंडी के लहसुन का जो भाव है, आज क्या तेज़ी देखने को मिली है या नरमी देखने को मिली है, मैं सारी जानकारी के साथ आपको इस वीडियो में अवगत कराऊंगा। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, आज छब्बीस नवंबर दो हज़ार बीस हो चुका है। छब्बीस नवंबर दो हज़ार बीस को पिपलिया मंडी में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। आज पिपलिया मंडी में किसान साथियों लहसुन सबसे ज़्यादा ऊपर तक देखने को मिला है और आगे आने वाले दिनों में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो किसान साथियों, इस वीडियो में आपको सारी अपडेट बताऊंगा। आपसे अनुरोध है, अगर आप भी हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। तो किसान साथियों, मैं आपको बता दूं, जो सबसे बढ़िया, जो सबसे टॉप क्वालिटी की बोली है वो दस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये तक के भाव में नीलाम हो चुका है। और किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, जो मीडियम क्वालिटी का प्याज है वो नौ हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर दस हज़ार दो सौ रुपये तक के भाव में नीलाम हो चुका है। वहीं पर किसान साथियों, जो लड्डू क्वालिटी का प्याज होता है वो आठ हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर नौ हज़ार रुपये तक के भाव में नीलाम हो चुका है पिपलिया मंडी में। तो किसान साथियों, एक और अपडेट है, जो छोटा प्याज होता है वो पाँच हज़ार रुपये से लेकर छः पैंसठ सौ रुपये तक के भाव में नीलाम हो चुका है। यहीं पर किसान साथियों किसान साथियों जो हल्का बारीकी माल होता है यह चार हज़ार रुपये से लेकर पचपन सौ रुपये तक के भाव में नीलाम हो चुका है। और किसान साथियों, जो ख़राब माल होता है वो तीन हज़ार रुपये से लेकर पैंतीस सौ रुपये तक के भाव में नीलाम हो चुका है। तो किसान साथियों, ये पिपलिया मंडी की लाइव अपडेट है। मैंने इसमें बताया कि आज की क्या पिपलिया मंडी में तेज़ी, क्या सस्ती, क्या नरमी, क्या उछाल देखने को मिली है, क्योंकि किसान साथियों आज अच्छी खासी तेज़ी पिपलिया मंडी में किसान भाइयों को देखने को मिली है। ये किसान साथियों बड़ी अपडेट है सभी किसान भाइयों के लिए और बड़ी खुशखबरी भी है।